हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बनाएंगे आलू टमाटर की रसेदार सब्जी। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए हमने गैस में एक कुकर गरम किया हुआ है। इसमें हम चार से पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है, एक चम्मच जीरा और सात से आठ लहसुन को हमने बारीक बारीक चॉप करके डाला हुआ है। साथ में हमने दो प्याज को भी बारीक चॉप करके डाला हुआ है। प्याज का कलर चेंज होने तक हमें इसे भूनना है। साथ ही साथ हम इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जितना आपको तीखा पसंद हो। तो देखिए इस तरह से मीडियम फ्लेम में हम मसाले को हल्का गुलाबी होने तक भूनना है प्याज को। तो प्याज हमारी अच्छे से भुन गई है। तो अब हमने ये जो आलू काट के रखी हुई है उसे डाल देंगे और इसे इसी तरह से बीच-बीच में चलाते हुए हल्का सा कलर चेंज होने तक हमें आलू को अच्छे से भूनना है। साथ ही साथ हम इसमें नमक डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसे भूनते हुए मैंने चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भून लिया हुआ है और ये नीचे से थोड़ी सी लगने भी लगी हुई। तो जो बेसिक मसाले हैं, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हमने इसमें गरम मसाला डाला हुआ है। सभी मसाले डालने के बाद धीमी आंच में हम इसे आधा मिनट तक भून लेंगे। तो ये देखिए मसालों डाल के हमने अच्छे से भून लिया हुआ है। अब हम इसमें ये बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर थे जिन्हें बारीक काट के डाला हुआ है। और अब हम मिक्स करने के बाद दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे, जिससे कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, टमाटर हमारे हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर इतनी सब्जी में मैंने डेढ़ गिलास पानी का इस्तेमाल किया हुआ है। इस सब्जी को हम थोड़ा सा पतली ग्रेवी वाला बनाएंगे। ग्रेवी आप चाहें तो अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। इसे हमने दो सीटी आने तक पका लिया हुआ है। और ये लीजिए हमारी आलू टमाटर की रसेदार सब्जी बनकर के तैयार है। लास्ट में हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे और ये हमारी aloo tamatar ki sabji बनकर तैयार है। इसे आप गर्मा-गर्म रोटी या पूरी के साथ खाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।